जैहिन दोस्तों मेरा नाम है जै और मैं आप सभी का एक बार फिर से वैलकम करता हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल The Learning Fuel पर दोस्तों एक बार फिर से हमाजे ने आपके सामने एक नई गवर्मेंट भरती अपडेट के साथ जैहां दोस्तों अगनीबद भरती योजना के तहत इंडियन आर्मी ने ARO यानि के आर्मे रिकूर्टिंग आफिस लुधियाना के अंतरगत पंजाब के लुधियाना, मोगा, रुप नगर और साहिब जादा अजीत सिंग नगर के अगनीबीर इंडियन आर्मी रिली भरती के लिए और आपको बता दें कि यह आपकी आर्मी रिली सीजी कॉंपलेक्स नियर जगराओ ब्रिज लुधियाना में होगी दोस्तों इस वीडियो में हम इस वैकेंसी के बारे में डिटेल से बात करेंगे तो वीडियो को एंड तक पुरा जरूर देखें तो चलिए शुरू करते हैं और सबसे बहले बात करते हैं यहाँ पर पोस्त नेम के बारे में तो यहाँ पर आपके पोस्त रहेंगी अगनीवीर जुडी यानि के जनरल ड्यूटी इसके अलावा अगनीवीर टेकनिकल, अगनीवीर कलर्क, अगनीवीर एसकेटी यानि के स्टोर कीपर टेकनिकल इसके अलावा यहाँ पर आपके पोस्त रहेगी अगनीवीर ट्रेट्समें 10 पास और अगनीवीर ट्रेट्समें 8 पास तो ही होगे आपके post, अब हम बात करेंगे इसकी important dates के बारे में तो इसके online registration 1 जुलाई 2022 से शुरूँगे और इसके registration के last date है 30 जुलाई 2022 और अगर बात करें really की date के बारे में तो यहाँ पर आपके really की date रहेगी 10 अगस्त 2022 से लेकर 20 अगस्त 2022 तो ही होगे इसकी important dates करता है इसकी age limit यानि के आपके उम्र के बारे में तो यहाँ पर आपके उम्र 1 अक्तूबर 2022 के साब से count होगी तो इस date के साब से आपकी कम से कम उमर 17.5 साल तक हो सकती है और आपके अधिक्तम उमर 21 साल तक हो सकती है लेकिन दोस्तो यहाँ पर आपको बता दें कि साल 2022 से के लिए Indian Army की जो भी release होंगी उन सभी के लिए आपके maximum age में आपको 2 साल तक की चूट दी जाएगी यानि कि आपके जो अधिक्तम उमर है वो 30 साल तक हो सकती है तो यह होगे आपके age limit अब बढ़ते हैं आगे और बात करता है इसके pay scale यानि कि इसके वेतन के बारे में तो दोस्तो आपको बता दें कि अगनीवीर को मिलने वाली salary के बारे में हमने एक detail separate वीडियो बना रखा है आपको उपर i button में और इस वीडियो के description में मिल जाएगा अब बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं यहाँ पर आपके educational qualification के बारे में तो यहाँ पर सबसे पहले में बात करेंगे अगनीवीर GD यानि के general duty trade के लिए आपकी educational qualification के बारे में तो इस ट्रेडिक लिए अपलाई करने के लिए आपको कम से कम 10 वी पास होना जरूरी है और यह जो आपने 10 वी पास करिए इसमें आपके aggregate यानि के सभी subjects में मिलाकर कम से कम 45% मार्क्स होना जरूरी है और आपके हर subject में कम से कम 33 यानि के 33% marks होना ज़रुरी है और वो candidates जिन्होंने 10th essay board से पास करिये जहाँ पर grade system है तो आपके हर subject में कम से कम D grade होना ज़रुरी है और सभी subjects में मिलाकर यानि के aggregate आपको कम से कम C2 grade होना ज़रुरी है अगर ही qualification आपके पास है इसमें आपके पास PCM यानि के physics, chemistry और maths इसके साथ ही साथ आपके पास English भी होना ज़रुरी है और धान रहे कि आपके 12th में aggregate यानि के सभी subjects में मिलाकर कम से कम 50% marks होना ज़रुरी है और आपके individual subject में यानि के हर subject में कम से कम 40% marks भी होना ज़रुरी है तो या तो ये qualification हो या फिर आपने बार भी पास करी हो PCM के साथ यानि के physics, chemistry और maths के साथ इसके अलावा English भी उसमें होना ज़रुरी है इसके साथ ही साथ आपके पास कम से कम एक साल का ITI course भी होना ज़रुरी है required field के अंदर और ये जो अपने ITI करी है या आपने NCQF यानि के National Skill Qualification Framework से करी हो और धान रहे इस ITI में आपका Level 4 या फिर उसके Above Level होना ज़रुरी है तो यह हो गई आपकी Agnivir Technical Trade के लिए Qualification अब हम बात करेंगे Agnivir Clerk और SKT यानि के Store Keeper Technical Trade के लिए आपकी Qualification के बारे में तो इस Trade के लिए अपलाई करने के लिए आपको 12 पास होना ज़रुरी है और ये जो आपने 12 पास करी है वो किसी भी Stream के अंदर हो सकती है कहने के मतलब ही हुआ कि आपको 12 पास होना ज़रुरी है चाहे वो आपने Arts से करी हो या फिर Commerce से या फिर Science से लेकिन धान रहे ये जो आपने 12 पास करी है इसमें आपके Aggregate यानि के सभी Subjects में मिलाकर कम से कम 60% Marks होना ज़रुरी है और Individual Subject में यानि के हर Subject में कम से कम 50% Marks होना ज़रुरी है इसके अलावा अगर आपके पास 12 के अंदर English, Maths, Accounts या फिर Bookkeeping Subject है तो इन Subjects में भी आपके कम से कम 50% Marks होना ज़रुरी है तो यह हो गया आपकी Agnivir Clerk और XKD Trade के लिए Qualification अब बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं Agnivir Treadsman and Pass के लिए Qualification के बारे में तो इस Trade के लिए Apply करने के लिए आपको Simply 10 पास होना ज़रुरी है अगर आप 10 पास हैं तो आप इसके लिए Eligible है और यहाँ पर आपको बतारे हैं कि इसमें Aggregate Percentage का कोई Criteria नहीं है लेकिन आपके हर Subject में कम से कम 33% Marks होना ज़रुरी है अब हम बात करेंगे Agnivir Tracement 8th Pass के लिए आपकी Qualification के बारे में तो इस Trade के लिए अपलाई करने के लिए आपको Simply 8th Pass होना ज़रुरी है और इस Trade के लिए भी आपका Aggregate Percentage का कोई Criteria नहीं होगा लेकिन आपके हर Subject में कम से कम 33% Marks होना ज़रुरी है तो यह होगे आपकी Agnivir Tracement 8th Pass के लिए Qualification तो दोसे यह थी आपकी Trade-wise Educational Qualification अब बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं इसके Selection Process के बारे में तो इसके Selection Process में आपके Total 4 Steps होंगे सबसे पहला Step होगा आपका PFT यानि के Physical Fitness Test PFT क्लियर करने के बाद में आपका अगला टेस्ट होता है PMT यानि के Physical Measurement Test PMT क्लियर करने के बाद में आपका होगा Medical Examination और फिर लास में आपका होगा Return Examination तो यहाँ पर One by One करके हम इन सभी के बारे में डिटेल से बात करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं और सबसे बहले बात करते हैं PFT यानि के Physical Fitness Test के बारे में तो PFT में सबसे बहले आपके होगी 1.6 km के Running और इस 1.6 km running को दो Groups में Divide किया गया है Group First और Group Second Group First में वो Candidates आएंगे जो इस 1.6 km running को 5 मिनट 30 सेकंड के अदर Complete कर लेंगे वो Candidates Group First में आएंगे और ऐसे Candidates को 60 में से 60 Marks दी जाएंगे और वो Candidates जोकि 1.6 km running को Complete करने के लिए 5 मिनट 31 सेकंड से लेकर 5 मिनट 45 सेकंड तक का टाइम लेते हैं तो ऐसे Candidates को Group Second में रखा जाएगा और आपको 60 में से 48 Marks दी जाएंगे तो PFT में यह होगी आपके 1.6 km की Running 1.6 km running Complete करने के बाद में PFT में आपका अगला टेस्ट होता है Beam यानि के Pull-Up तो यहाँ पर Pull-Up टेस्ट के अंदर आपको Maximum 10 Pull-Ups निकालने होते हैं और अगर आप 10 Pull-Ups proper way में सही तरीके से निकाल पाते हैं तो आपको 40 Marks दे जाते हैं अगर आप 9 Pull-Ups निकाल पाते हैं तो ऐसे Candidates को Disqualify कर दिया जाएगा PFT में Beam यानि के Pull-Up टेस्ट होने के बाद में आपका अगला टेस्ट होता है 9 Fit Dish 9 Fit Dish में एक 9 Fit का लंबा गड़ा होता है जिसको कि आपको कूदना होता है और यहाँ पर आपको बता आने कि इस टेस्ट के कोई Marks नहीं जुड़ते हैं लेकिन आपको इसको Qualify करना ज़रूरी है अगले Steps में जाने के लिए PFT में 9 Fit Dish क्लियर करने के बाद में आपका अगला टेस्ट होता है ZIGZAG Balance ZIGZAG Balance भी Qualify के नेचर होगा आपको बात करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे Agnivir GD Trade के लिए आपकी Height के बारे में तो इस टेड के लिए आपके Height कम से कम 170 cm तक होना जरूरी है अब हम बात करेंगे Agnivir Clark और Storekeeper Technical Trade के लिए आपके Height के बारे में और अब फाइनल हम बात करेंगे Agnivir Tradesman 10th Pass और Agnivir Tradesman 8th Pass टेड के लिए आपके Height के बारे में तो इन दोन ही टेड के लिए आपके Height कम से कम 170 cm तक होना जरूरी है और अगर बात करेंगे यहाँ पर आपके Chest के Criteri के बारे में तो आप चाहाए किसी भी ट्रेड के लिए अपलाई कर रहे हो आपका Chest कम से कम 77 cm तक होना जरूरी है और उसमें कम से कम 5 cm तक का फुलाओ भी होना जरूरी है और अगर बात करें यहाँ पर आपके Weight यानि के वजन के बारे में तो यहाँ पर आपका Weight आपकी Height और आपकी Age के According रहेगा वो Candidates जो की War Video के Legally Adapted Sun या फिर Sun In Low है तो ऐसे Candidates को Height में कम से कम 2 cm तक की चूट दी जाएगी अगर बात करें Chest के बारे में तो ऐसे Candidates को Chest में कम से कम 1 cm तक की चूट दी जाएगी और अगर बात करें Weight के बारे में या फिर अपने district को state level पर या फिर अपने school, college या फिर अपने university को किसी भी game के अंदर represent किया है और अगर आपने कोई medal जीता है या फिर आपने team event के अंदर 6th position हासिल करी है तो ऐसे candidates को height में कम से कम 2 cm तकी छूट दी जाती है तो इसके selection process में PMT clear करने के बाद में आपका अगला test होता है medical examination दोस्तों यहाँ पर आपको बता दें कि अगर आप medical के बारे में ज्यादा जान कारी चाहते हैं तो हमने इसका एक detail separate video बना रखा है जिसका link आपको इस video के description में और उपर i button में मिल जाएगा तो ज़्यादा जान कारी के लिए आप वो video ज़रूर देखें selection process में medical examination clear करने के बाद में आपका अगला test होता है return examination तो दोस्तों यह हो गया इसका selection process अब बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं यहाँ पर आपके documents के बारे में आपका admit card इसके लावा आपको जो अपनी 20 passport size photograph की साथ में लेकर जानी है और दोस्तों यहाँ पर आपको बता देगी यह जो आपकी photographs होंगी इनका background color white ही होना ज़रूरी है photographs के लावा यहाँ पर आपको अपना educational certificates आपका domicile certificate इसके लावा यहाँ पर आपको अपना caste certificate relationship certificate, religion certificate, school character certificate, इसके लाव यहाँ पर आपको अपना character certificate, unmarried certificate, relationship certificate दोस्तों यहाँ पर आपको बता दें कि relationship certificate के वल उनी candidates को लेकर जाना है जो कि sons of servicemen है या फिर sons of ex-servicemen है या फिर sons of war widow है तो essay candidates को अपना relationship certificate भी साथ में लिखर जाना है ताकि आपको PMT यानि के physical measurement में छूट मिल सके इसके लाव दोस्तों अगर आपके पास NCC certificates है तो वो भी आपको साथ में लिखर जाना है ताकि आपको return examination में bonus marks मिल सके इसके अलावा अगर आपके पास कोई sports certificate है तो वो भी आप साथ में लिखर जाना है ताकि आपको return examination में bonus marks मिल सके और इन सब के अलावा आपको जो है affidavit, single bank account, pancard और azar card भी आपको अपना साथ में लिखर जाना है तो दोस्तो ये वो documents थे जो कि आपको रेली के time साथ में लिखर जाने होंगे अब finally हम बात करेंगे कि आप इस vacancy के लिए कैसे apply कर सकते हैं तो इस vacancy के लिए अपलाई करने के लिए Indian Army की official website www.joinindianarmy.nic.in पर जाकर आप इसका form fill कर सकते हैं और इसका form fill करने की last date है 30 जुलाई 2022 So friends ये वीडियो था Indian Army ने ARO यानि के Army Recruiting Office लुध्याना के अंतरगत, पंजाब के लुध्याना, मोगा, रुप नगर और साहिब जादा, अजीत सिंग नगर के eligible mail candidate से अगनीवीर Indian Army रेली भरती के लिए online applications invite किये हैं उसके बारे में दोस्तों उमीद करते हैं कि यहाँ पर हमने आप कुछ information दी वो आपको अच्छे लगयोगी अगर वीडियो च्छा लगा होते इस वीडियो को like और अपने दोस्तों के साथ share ज़रूर करें और future में इस चैनल पर इसी तरने के useful वीडियो देखने के लिए इस चैनल को subscribe करके bell icon ज़रूर तबाएं जिससे आपको ऐसे ही useful वीडियो के updates मिलते रहें So thank you for watching our video, जाहिन